अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं Mujtaba Muneeb. आपने हमारे वीडियो के पहले पार्ट में jaffrelot की जो प्रेजेंटेशन था उसका आधा हिस्सा देखा था। अब हम बचे हुए आधे हिस्से को आपके सामने लेकर आए हैं। जैसा कि आप जानते हैं, पिछले वीडियो में आपने देखा होगा कि jaffrelot ने जो प्रेजेंटेशन दिया था जिसका मेन जो हेडिंग थी कि आज़ादी के 73 इयर्स के बाद भी मुसलमान आज भी वजूद की लड़ाई का शिकार हैं, अपने एग्जिस्टेंस की लड़ाई को लेकर परेशान हैं, उसी में लगे हुए हैं। तो उन्होंने बहुत सारे सब हेडिंग्स के तहत आज़ादी से लेकर अलग अलग इवेंट्स का उसमें ज़िक्र किया था। हमने पिछले इवेंट्स में आज़ादी, उसके बाद मुसलमानों का हाल, फिर कांग्रेस का मामला, एंटी मुस्लिम एलिमेंट्स का राइज़ होना, फिर सच्चर कमेटी की रिपोर्ट और एजुकेशन और पर कैपिटा इनकम में मुसलमानों का क्या हल है वो पेश आपके सामने किया था। अब इस सेकंड पार्ट में उससे आगे बढ़ते हैं तो jaffrelot ने जो और हेडिंग्स को पेश किया है और चीज़ों को सामने रखा है उसमें उन्होंने कहा है कि जो बीजेपी का राइज़ है, बेसिकली बीजेपी ही है जिससे मुसलमानों को ज़्यादा मसला रहा है, जिससे ज़्यादा नुकसान पहुंचा है, नज़र आने वाला नुकसान बेसिकली पहुंचा है, खुलकर नुकसान पहुंचा है। तो उसके राइज़ होने में, उसके बढ़ने के साथ साथ मुसलमानों पर क्या असर पड़ा है, उन्होंने उस पर गुफ्तगू की है। हम जानते हैं, हमने इससे पहले भी कहा था कि कैसे 1996 में पहली बार गवर्नमेंट बनी, फिर जो है ताकतवर होती गई और फिर 2014 में एब्सोल्यूट मेजॉरिटी के साथ पावर बना बनी और 2019 में और ज़्यादा मेजॉरिटी के साथ जो है वो हुकूमत में आई। इसकी वजह से जो बहुत सारे मसाइल मुसलमानों को झेलना पड़े, झेल रहे हैं, उनका उन सब का ज़िक्र ना करते हुए सिर्फ दो मसाइल पर jaffrelot ने डिस्कशन करना ज़रूरी समझा। हम उन्हीं को आपके सामने पेश कर रहे हैं। नंबर एक, रिप्रेजेंटेशन इन पॉलिटिक्स, इस मामले में क्या असर पड़ा मुसलमानों को लेकर, और डिस्क्रिमिनेशन बाय पुलिस, ये चीज़ों को उन्होंने ख़ास कहा है कि ये ऐसी चीज़ें हैं जो नफ्सियात पर असर डालती हैं, जो आगे सोचने नहीं देती, दूसरी चीज़ों में उलझा कर रख देती हैं। तो दो इश्यूज़ पर उन्होंने डिटेल डिस्कशन किया है। सबसे पहले आते हैं पॉलिटिक्स में रिप्रेजेंटेशन की तरफ। तो Muslims का पार्लियामेंट और असेंबलीज़ में जो रिप्रेजेंटेशन है, जो नुमाइंदगी है, वो हम देखते हैं कि 1980s के बाद से, 1980s में सबसे हाई था, उसके बाद से जो डाउनफॉल आना शुरू हुआ है तो वो उसमें फिर कहीं बढ़ोतरी नहीं हो पा रही है। उन डेटा की तरफ हम अगर आएँ तो लोकसभा में जो इलेक्टेड एमपीज़ का मामला अगर हम देखें तो 1980 1980 के टाइम दौर में मुसलमानों की आबादी थी 11 परसेंट, जबकि मुस्लिम एमपीज़ उस वक़्त जो थे वो 49 मौजूद थे इलेक्टेड एमपीज़ पार्लियामेंट में। ये जो है पार्लियामेंट की क्वांटिटी के हिसाब से 9 परसेंट होता है, तो 11 परसेंट पॉपुलेशन और 9 परसेंट एम।
तो एक ये अच्छा फिगर महसूस होता था, कंपैरेटिवली इक्वल टू पॉपुलेशन महसूस होता था। लेकिन अब देखते हैं कि 2014 जब मोदी सरकार हुकूमत में आई, बीजेपी एब्सोल्यूट मेजॉरिटी के साथ आई, तो मुस्लिम पॉपुलेशन जो है वो 14.5 परसेंट है और एमपीज़ की तादाद थी 21, सिर्फ 21 एमपीज़ इलेक्ट हुए थे, जो कि सिर्फ 4 परसेंट होता है। तो जहाँ पॉपुलेशन बढ़ रही है वहीं रिप्रेजेंटेशन जो है वो घट रहा है, डाउन हो रहा है। जबकि हैरत की बात ये थी कि उस वक्त 2014 में बीजेपी के पास एक भी मुस्लिम एमपी नहीं था, एक भी इलेक्टेड मुस्लिम एमपी नहीं था। ये तारीख़ में पहली बार हुआ है कि रूलिंग पार्टी जो है उसके पास एक भी मुस्लिम एमपी ना रहा हो। तो एक तरह से बिल्कुल उसकी वक़्त ही ख़त्म कर देने वाली कैफियत वहाँ पे महसूस हुई। लेकिन फिर 2019 में 21 से बढ़कर कुछ ज़्यादा चार एमपीज़ और बढ़ते हैं और 25 मुस्लिम एमपीज़ जो हैं वो इलेक्ट होते हैं, थोड़ा सा हायर मामला। ये पार्लियामेंट में हमने दो अलग अलग हमने दिखा दिए। स्टेट्स की तरफ अगर आते हैं, स्टेट असेंबलीज़ की तरफ, तो चंद ही स्टेट का हम डेटा लेंगे। सबसे पहले गुजरात का मामला देखते हैं। तो गुजरात में मुस्लिम आबादी है 9.1 परसेंट, उसके मुकाबले में एमएलएस का परसेंटेज है 1.6 परसेंट, सिर्फ 1.6 परसेंट, जबकि 1980s में ये एमएलएस का परसेंटेज 6 परसेंट था, 6 परसेंट पर था। कर्नाटका का मामला देखें तो पॉपुलेशन है 12.2 परसेंट, लेकिन एमएलएस का परसेंटेज है सिर्फ और सिर्फ 3.1 परसेंट, जबकि सेवेंटीज़ के दौर में ये परसेंटेज 7 परसेंट पर देखा जाता था स्टेट असेंबलीज़ के अंदर। मध्य प्रदेश में मुस्लिम पॉपुलेशन 6.4 परसेंट है, लेकिन एमएलएस का जो तनासुब है परसेंटेज मुस्लिम एमएलएस का वो सिर्फ 0.4 परसेंट है, यानी शायद से सिर्फ एक इलेक्टेड एमएलए है, जबकि 1970s में ये 2.7 परसेंट तक भी रहा करता था एमपी में। महाराष्ट्र जो हमारी स्टेट है, यहाँ पे मुस्लिम पॉपुलेशन तकरीबन 10 परसेंट तक काउंट की जाती है, लेकिन एमएलएस का जो परसेंटेज है मुस्लिम एमएलएस का वो 3.1 परसेंट है सिर्फ, जबकि एटीज़ में जो है ये 9 परसेंट तक हुआ करता था। इतना ज़्यादा यहाँ पर ख़ुद महाराष्ट्र स्टेट में इन्वॉल्वमेंट जो है पॉलिटिक्स में हुआ करता था। यूपी का मामला बहुत ज़्यादा हैरत हैरान कर देने वाला है और जो डायरेक्ट इफ़ेक्ट ऑफ बीजेपी है वो हमको महसूस होता है वो ये कि यूपी में मुस्लिम आबादी 18.5 परसेंट है। कहा जाता है कि कश्मीर के बाद दूसरी सबसे बड़ी आबादी उत्तर प्रदेश में है, तो वहाँ 18.5 परसेंट पॉपुलेशन मुस्लिम काउंट की जाती है ऑफिशियल डेटा के हिसाब से। लेकिन 2017 जब मौजूदा चीफ मिनिस्टर योगी जी जो हैं वो चीफ मिनिस्टर बने थे, बीजेपी की हुकूमत आई थी, उस वक्त बीजेपी के गवर्नमेंट में एमएलएस का जो परसेंटेज है वो सिर्फ 5.7 परसेंट पर चल है। लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि 2017 से पहले, सिर्फ 2017 से पहले मुस्लिम एमएलएस का जो परसेंटेज हुआ करता था वो 16.5 परसेंट हुआ करता था। बहुत अच्छा रिप्रेजेंटेशन कंपैरेटिव देखने के लिए वो कितना रिप्रेजेंट वाकई में कर रहे हैं वो सेकेंडरी पार्ट है, लेकिन इन टर्म्स ऑफ फिगर्स 16.5 परसेंट हुआ करते थे 2017 से पहले, वो बाद में 5.7 परसेंट पर आ गए हैं। और सिर्फ एक वेस्ट बंगाल एक ऐसी रियासत है, उड़ीसा राजस्थान में भी मामला इसी तरह का है जो हमने अब तक बताया है, सिर्फ वेस्ट बंगाल में मामला रिवर्स हुआ है। वहाँ पर मुस्लिम पॉपुलेशन 25.2 परसेंट है तकरीबन, लेकिन 1985 में जो है वहाँ पर मुस्लिम M L S two point nine percent ही थे सिर्फ। और फ़िलहाल आज की तारीख़ में जो है रिसेंट जो लास्ट डेटा है वो उनके हिसाब से 20 परसेंट मुस्लिम एम एल एस वहाँ पर मौजूद हैं। तो हम देखते हैं कि जैसा जैसा शऊर आगे बढ़ रहा है वहाँ वैसे वैसे पॉलिटिक्स के मामले में रिप्रेजेंटेशन डाउन होता जा रहा है, गिरता जा रहा है। ये एक तशवीश की बात महसूस होती है। दूसरा पुलिस डिस्क्रिमिनेशन वाली बात है, तो jaffrelot ने jaffrelot ने सी एस डी एस की 2019 की रिपोर्ट पेश करते हुए ख़ास तौर से कहा कि जितनी कम्युनिटीज़ भारत में बसती हैं उनमें सबसे ज़्यादा अगर कोई पुलिस वालों से, पुलिस से खौफ खाता है, डरता है तो मुसलमान कौम है। जिसकी बेसिक वजह यह है कि मुख्तलिफ़ केसेस में ज़बरदस्ती फंसाने का मामला हो, साल साल जेलों में अटका देने वाला मामला बहुत ज़्यादा मुसलमानों के साथ होता है, उसी की वजह से सबसे ज़्यादा खौफज़दा मुसलमान रहते हैं। दूसरे नंबर पर दलित का नंबर आता है। फिर एक और चीज़ उन्होंने पेश की कि 2015 की नेशनल क्राइम रिपोर्ट जो है, नेशनल क्राइम रिपोर्ट ब्यूरो, उसके डेटा के हिसाब से जो जेल में कैदी हैं उनमें से इक्कीस ट्वेंटी वन परसेंट Muslims हैं, जबकि आबादी कितनी है 14.5 परसेंट। तो ये भी हमको डिस्क्रिमिनेशन का एक पार्ट दिखाता है। फिर jaffrelot ने इन अपकमिंग प्रॉब्लम्स या जो सामने इश्यूज़ हैं उन पर जिक्र किया, तो सबसे बड़ा चैलेंज आज की डेट में सिटीज़नशिप अमेंडमेंट एक्ट को उन्होंने कहा है कि ये मुसलमानों के लिए सबसे बड़ा मसला है, इसलिए कि एक आम रिवाज है कि बच्चा पैदा होने के बाद बर्थ सर्टिफिकेट पर भी नहीं ध्यान दिया जाता, तो बाकी दस्तावेज़ पर कहाँ से ज़ोर देंगे और फिर वो कैसे सिटीज़नशिप प्रूफ कर पाएंगे, तो ये एक सबसे बड़ा चैलेंज है। दूसरा उन्होंने कहा कि 2017 के डेटा के हिसाब से मुस्लिम यूथ्स में से सिर्फ 14 परसेंट यूथ, जितना मुस्लिम यूथ का पॉपुलेशन भारत में बसता है उनमें से सिर्फ 14 परसेंट ही ग्रेजुएशन उन्होंने कंप्लीट किया है। बाकी पूरी की पूरी 76 परसेंट सॉरी 86 परसेंट पॉपुलेशन जो है वो उन्होंने ग्रेजुएशन भी कंप्लीट नहीं किया है। उसमें और हम दूसरों का कंपेयर करें तो दलितों में ये परसेंटेज 18 परसेंट है, हिंदू ओबीसीज़ में 25 परसेंट है और अपर कास्ट हिंदूज़ में 37 परसेंट तक ग्रेजुएशन का मामला जाता है। वहीं हम देखें तो दो पंद्रह से चौबीस साल की उम्र के जो मुस्लिम यूथ्स हैं, उनमें से थर्टी वन परसेंट पॉपुलेशन ऐसी है जो एजुकेशन और जॉब से बिल्कुल दूर है, जो कि टोटल मुस्लिम यूथ का वन थर्ड है। तो वन थर्ड अगर जॉब और एजुकेशन से बिल्कुल दूर है तो वो कैसे तरक्की का हिस्सा बन सकेंगे, वो कैसे उस गाइडेंस को एक्सेप्ट कर सकेंगे जिसकी ज़रूरत है, ये भी एक बड़ी तशवीश हमको नज़र आती है। फिर इस लेक्चर के दौरान जब jaffrelot से पूछा गया कि भारत की जो सियासत है वो धीरे धीरे उसका सेंटर पॉइंट बनता जा रहा है हिंदुत्व के, हर पार्टी ख़ुद को कितना ज़्यादा हिंदू साबित करती है, वो अब उन वो शक्ल पैदा होती जा रही है, तो ये क्या इस बारे में उनका क्या सोचना है? तो उन्होंने कहा कि हाँ ये सच्चाई है और ये बिल्कुल इज़राइली पैटर्न है, जिसमें उन्होंने कहा कि इज़राइल की जो सबसे बड़ी पार्टी हुआ है लेबर पार्टी, जब ये इसकी शुरुआत हुई, इसका डेवलपमेंट इसका स्टार्ट हुआ, तो इसके जो लीडर थे येज़ेक रैबिन, तो ये इज़राइल के फिफ्थ प्राइम मिनिस्टर बने। उस दौर में या उससे पहले जो पार्टी का उरूज हुआ तो इसके जो एजेंडास थे वो थे डेवलपमेंट, सेक्युलर वो रहेंगे, वो प्रोग्रेस की तरफ ध्यान देंगे, इन एजेंडास को लेकर वो पावर में आए। लेकिन फिर धीरे धीरे देखा कि एरियल शेरॉन जो हैं, जो इस पार्टी के लीडर हैं, और जो फिर जब इज़राइल के वो प्रेसिडेंट बने तो एजेंडाज जो हैं वो डाइवर्ट होना शुरू हुए डर की तरफ, खौफ की तरफ के अरब वर्ल्ड हमला कर देगा, ईरान हमला कर देगा, मुसलमान हमला कर देंगे, हमें इनसे लड़ने के लिए तैयारी करनी है। तो ओवरऑल खौफ की सियासत, पोलराइजेशन की सियासत ने फिर प्रायोरिटी लेना शुरू की। वही सिलसिला वो महसूस करते हैं कि भारत में भी आ रहा है कि आए तो थे विकास का नाम लेकर, लेकिन अब जो एजेंडाज बदल रहे हैं वो बहुत तेज़ी से चेंज हो रहे हैं। और हम देख रहे हैं कि फिर राहुल गांधी को भी जो है ख़ुद को जनाए उधारी हिंदू के तौर पर पेश करने की नौबत आ जाती है। तो कहा बताया कि ये दौर आ सकता है कि सिर्फ खौफ की सियासत हो, पोलराइजेशन का मामला हो, भारत में इस तरह का मामला आ सकता है और कैफियत यहाँ तक भी पहुँच सकती है कि कोई ऐसा ना मिलेगा जो हिंदुत्व और हिंदुइज़्म को अलग अलग कह सके, दोनों को एक ही मानने वाले लोग हो जाएंगे, या ये भी लोग ऐसा कोई कहने वाला शायद मौजूद ना होगा कि हिंदू नेशनलिज़्म और इंडियन नेशनलिज़्म दो अलग अलग चीज़ें हैं, बल्कि दोनों को एक ही मानने का वक्त भी आ सकता है। जिसमें हम देखते हैं कि Pakistan का डर, मुसलमानों का डर कि ये जो है आबादी बढ़ाकर इस मुल्क पर दोबारा कब्ज़ा कर लेंगे, ये ज़बरदस्ती मज़हब तब्दील करवाएंगे, हिंदू ख़तरे में, इस तरह के नारे हम आज भी जो है बहुत ज़्यादा सुनने में आ रहे हैं। सियासत में पॉलिटिक्स का ये अब एक हिस्सा बन चुके हैं। तो इन सब के बीच jaffrelot कहते हैं कि मुसलमानों को आइडेंटिटी पॉलिटिक्स छोड़कर इकोनॉमिक और सोशल इश्यूज़ को सियासत में उठाना होगा, वरना अगर वो सिर्फ आइडेंटिटी पॉलिटिक्स का शिकार होंगे तो वो हिंदुत्व के पॉलिटिक्स को और मजबूत करेंगे और वो इसके अगेंस्ट खड़े नहीं हो सकेंगे, उसको नहीं फाइट कर सकेंगे।
ये एक इंपॉर्टेंट बात उन्होंने वहाँ पर कही। फिर उनसे बात की गई, पूछा गया कि क्या वाकई भारत भी एक एथनिक डेमोक्रेसी या नस्ली जमहूरियत बनता जा रहा है। कहा कि फ़िलहाल तो वैसा नहीं है। जैसे इसराइल का मामला है कि इसराइल के कॉन्स्टिट्यूशन में दर्ज है, वैसा भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में फ़िलहाल दर्ज नहीं है, इसलिए कि अभी ये ख़ुद को सेकुलर दर्ज करता है तो तब तक मौका है इसी सेकुलर कॉन्स्टिट्यूशन को और ज़्यादा मजबूत करने का, वरना हो सकता है कि वो भी बहुत तेज़ी से एथनिक डेमोक्रेसी की तरफ चला जाए। अलल ऐलान तो ये चीज़ मौजूद नहीं है, लेकिन धीरे धीरे उसी की तरफ भारत बढ़ रहा है, ये उन्होंने अपनी उस गुफ्तगू में किया। उन्होंने उसकी मिसाल इस उन्वान से दी कि जो तेज़ी से बढ़ता जा रहा है एथनिक डेमोक्रेसी की तरफ, कि कोई पार्टी अभी दिल से मुस्लिम को टिकट देने के लिए राज़ी नहीं है, इसलिए कि उन्हें पता है कि वो हार जाएगी या उनकी इमेज फिर एंटी हिंदू कहीं ना हो जाए, तो ये एक मामला है। फिर उन्होंने गुफ्तगू की अपनी उसमें कि मुस्लिम पार्टीज़ जैसे एम I am है, यू डी एफ, इनका उरूज के मामले में बातचीत की। उन्होंने कहा कि असद ओवैसी की जो असदुद्दीन ओवैसी की जो एम I am है, उसने और डॉक्टर प्रकाश अंबेडकर ने महाराष्ट्र में अलायंस बनाकर कांग्रेस को तकरीबन 20 से 25 नशिस्तों पर बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाया। कांग्रेस और एन सी पी वो नशिस्तें हार गई, वो सीट्स हार गई। उसकी एक बड़ी वजह ख़ुद कांग्रेस और एन सी पी से मुसलमानों की नाराज़गी थी, जो रवैया अपनाया गया था, जैसे इस्तेमाल किया गया था, तो वह एक बड़ी वजह बनी थी और शायद हो सकता है कि मज़ीद नुकसान पहुंचाए। लेकिन jaffrelot ये कहते हैं कि मुसलमानों को एक आँख से देखने के बजाय, या उसको इस अंदाज़ से भी कहते हैं कि पूरी की पूरी स्टेट को एक ही ऑब्जेक्शन के साथ चुन लेने के बजाय या एक ही पार्टी को डिक्लेयर कर देने के बजाय कि हर जगह हम इसी को सपोर्ट करेंगे, ये देखना चाहिए कि पर्टिकुलर किस कॉन्स्टिट्यूंसी में बीजेपी को कौन हरा सकता है और उस उन्वान से सपोर्ट करने की ज़रूरत है। वहाँ उन्होंने ये भी कहा कि आप मुसलमानों को सेकुलर ताकतों को मजबूत करने की ज़रूरत है। मुस्लिम दलित इत्तेहाद के बारे में उन्होंने कहा कि ये फ़िलहाल पॉसिबल नज़र नहीं आता। उसकी वजह यह है कि मुसलमानों को सिर्फ़ अगर वो सोशल और इकोनॉमिक इश्यूज़ को ही उठाते हैं, जिसकी कुछ उम्मीद भी है मौजूदा दौर में, इसलिए कि मुल्क जो है एक बड़े इकोनॉमिक क्राइसिस से गुज़र रहा है, लोगों की करोड़ों की तादाद में नौकरियां जा रही है, तो कुछ गुंजाइश तो है, लेकिन बहुत ज़्यादा गुंजाइश इसलिए नहीं है कि ख़ासतौर से पुअर दलित जो हैं वो बीजेपी के साथ खड़े हैं, नंबर एक। नंबर दो, बीजेपी हमेशा से एक लंबे टाइम से दलितों को लुभाने में कामयाब हो जा रही है। नंबर तीन ये कि दलितों के जो प्राइम एजेंडाज हैं वो मुसलमानों के एजेंडाज से मैच नहीं खा पा रहे हैं, जैसे उनका रिजर्वेशन का उनका मामला हो, दूसरे इश्यूज़ हों, तो इसलिए इन दोनों का एक प्लेटफॉर्म पे आना फ़िलहाल मुश्किल नज़र आता है उनके मुताबिक, तो उस पर ज़्यादा ज़ोर उनके हिसाब से नहीं देना चाहिए। फिर उन्होंने एक और बात कही कि जो सी ए के प्रोटेस्ट पूरे मुल्क में चले, तो मुसलमानों के बारे में ये नफ्सियात है कि जो मिडिल क्लास मुस्लिम है वो सियासत में हिस्सा नहीं लेता है।
वो डायरेक्ट पॉलिटिक्स का हिस्सा नहीं बनता है, वो सिर्फ वोट कर देता है, जो उससे जहन पर असर पड़ जाता है, इन्फ्लुएंस हो जाता है, उसको जाके वोट कर देता है, एक्टिव पार्ट नहीं लेता है। लेकिन हमने सी ए ए के प्रोटेस्ट में देखा कि दिन रात सड़कों पर उतरने वाली ये ही मिडिल क्लास पब्लिक थी। तो ये एक हैरान करने वाली बात थी, लेकिन हैरान करने के साथ साथ खुशाइन चीज़ भी थी कि एक अच्छी चीज़ है, इसको प्रॉपर डायरेक्शन देना ज़रूरी है, इनको हमेशा एक्टिव रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये आगे जाकर उस कौम, इस कौम की जो लड़ाई है, इस अपने एग्जिस्टेंस को लेकर, अपनी हिफाजत को लेकर, अपने हुकूक़ को लेकर ये बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकती है, वहाँ पर उन्होंने कहा। और उसमें ख़ासतौर से जो ख़वातीन का, मुस्लिम विमन का रोल रहा है लीड करने को लेकर एक्टिव रोल रहा है, उसको भी उन्होंने एक बहुत अच्छा और पॉजिटिव साइन बताया है, जिसकी उम्मीद शायद ही किसी ने की थी, ये उन्होंने अपनी उस गुफ्तगू में की। उन्होंने कहा कि जिस तरह इस प्रोटेस्ट में मामला हुआ कि चाहते ना चाहते हुए तमाम जमातों को, तमाम गिरोहों को, तमाम लीडर्स को एक प्लेटफॉर्म पे आना पड़ा और उस एक डिमांड के साथ खड़ा होना पड़ा, तो यही रवैया आगे भी अपनाने की ज़रूरत है दीगर मामलात में भी। तो एक यूनिटी इमेज दिखाने की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है, इस पर उन्होंने गुफ्तगू की। फिर उन्होंने कहा कि इस पर भी लोग सोच रहे हैं कि जो Muslims रिलेटेड इश्यूज़ हैं इसको इंटरनेशनल लेवल पर ले जाया जाए, इसलिए कि यहाँ का ना मीडिया सपोर्ट कर रहा है, यहाँ का ना एडमिनिस्ट्रेशन सपोर्ट कर रहा है, ना अपोजिशन उस काबिल है, ना वो कोशिशें कर रहा है, तो फिर इंटरनेशनल लेवल पर लेकर जाया जाए। उन्होंने कहा कि इंटरनेशनल लेवल पर कुछ चीज़ें थोड़ी मुश्किल हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उम्मीदें हैं। मिसाल के तौर पे यूनाइटेड नेशन अक़वाम मुत्तहिदा के जो ह्यूमन राइट्स कमीशन है, अदालत नहीं, इसलिए कि उन्होंने कहा कि अदालत तक पहुंचना थोड़ा मुश्किल होता है, कमीशन तक आपको आवाज़ पहुंचाना थोड़ा आसान होता है। तो उसकी जो कमिश्नर हैं मिशेल बैकलेट, इन्होंने ख़ुद अपनी तरफ से दिलचस्पी ली है, वो इंडियन इश्यूज़ पर अपनी नज़रें लगाए हुए हैं। कश्मीर के मामले में भी उन्होंने अब आवाज़ उठाई थी, अपनी राय रखी थी और ख़ुद सी ए प्रोटेस्ट के मौके पर भी उन्होंने भारत को डायरेक्शन दी थी कि ये बेसिकली एक गलत डायरेक्शन में जा रहा है, तो वहाँ से कुछ उम्मीद है। दूसरा उन्होंने कहा कि यूएस कांग्रेस ने कुछ सालों से सिलसिला शुरू किया है कि वो भारत के मामलात पर नज़र बनाए हुए हैं और वहाँ अक़लियतों के साथ, माइनॉरिटीज़ के साथ क्या रवैया अपनाया जा रहा है, उस पर डिटेल्ड रिपोर्ट ईयरली तैयार होती है और वो यूएस कांग्रेस में पेश होती है। और उसमें ये चीज़ भी ख़ास है कि पिछले चंद सालों में भारत का नाम जो है अक़लियतों के साथ रवैये को लेकर पॉजिटिव नहीं आ रहा है, वो काफ़ी बुरा पेश हो रहा है। और हमने देखा है कि यूएस कांग्रेस ने भी उससे रिलेटेड स्टेटमेंट्स को जारी किया है और वो वबाल बने हैं। तीसरा मामला यूरोपियन यूनियन का है, उसमें ख़ासतौर से यूरोप की पार्लियामेंट है। हमने देखा कि बहुत सारे एम पीज़ हैं जिन्होंने रेजोल्यूशन पास किया था सी ए के अगेंस्ट में, वो सिलसिला अभी भी जारी है।
तो ये एक अच्छा उम्मीद इंटरनेशनल लेवल पर है। और सबसे आखिरी चीज़ जो इंटरनेशनल मीडिया है, इसलिए कि नेशनल मीडिया से तो किसी किस्म की अब उम्मीद बाकी नहीं रही है। जिस तरह का वो गोदी मीडिया बन चुका है, अब हर कोई उसको इकरार करता है और शायद वो भी मानते हैं और जहाँ महसूस करते हुए भी वो आगे ही इन चीज़ों को कर रहे हैं। तो अब उम्मीद इंटरनेशनल मीडिया से है, जैसे न्यूयॉर्क टाइम्स है, वाशिंगटन पोस्ट है, द इकोनॉमिस्ट है। हमने रिसेंट में देखा कि अमेरिकन पेपर ही ने फेसबुक के उस चीज़ का ख़ुलासा किया जिसमें वो एंटी मुस्लिम स्पीचेस को, हेट स्पीचेस को डिलीट नहीं कर रहा था, सिर्फ बिज़नेस के लिए या बीजेपी से डर को लेकर। तो इंटरनेशनल लेवल पर कहीं ना कहीं एक उम्मीद नज़र आती है। और सबसे आखिर में जो है कुछ छः से सात सजेशंस उन्होंने दिए हैं अपने उस प्रेजेंटेशन में। सबसे पहली चीज़ वो लिखते हैं जो पहले उन्होंने भी कही थी कि यूनिटी पिक्चर को शो करने की ज़रूरत है कि तमाम ग्रोह, तमाम जमातें जो हैं वो एक इमेज, एक टॉपिक के साथ, एक फ़ैसले के साथ खड़े रहें, वो एक उस पर डाइवर्ट ना हो। सबसे पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़ ये कि किसी भी इशू को लेकर रिएक्शनरी अप्रोच अपनाने के बजाय प्रोएक्टिव अप्रोच अपनाने की ज़रूरत है। हम देखते हैं कि सिटीज़नशिप अमेंडमेंट एक्ट जब आसाम के बाद आगे बढ़ना शुरू हुआ तो कुछ समझदार लीडर्स मुस्लिम उम्मत में मौजूद थे जो कह रहे थे कि अब ये नेशनल इशू बनने वाला है, अभी से इसकी तैयारी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन बहुत सारे लोग थे जिन्होंने कहा था कि अभी इशू आया नहीं है, आप गैर ज़रूरी क्यों डरा रहे हैं, गैर ज़रूरी क्यों परेशान हो रहे हैं। और फिर हमने देखा कि क्या नतीजा हुआ। तो किसी मसले का सर पर आकर बैठ जाना और फिर हम रिएक्शन दें, उसके मुकाबले में प्रोएक्टिव अप्रोच के अंदेशा हो जिस चीज़ के आने का, उसके पहले से तैयारी, पहले से उस पर कार्रवाइयाँ की जाएँ तो ज़्यादा रिज़ल्ट मिलने की उम्मीद है। तीसरी चीज़ लिखते हैं कि जो लोग कौम के नुमाइंदे नहीं हैं किसी भी उन्वान से, मीडिया स्पोक्स पर्सनस हों, एजुकेशन हो, दूसरे मामलात हो, जिनको कौम ने अपना नुमाइंदा नहीं माना है, उनकी नुमाइंदगी को पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया जाए, बल्कि अगर वो ना माने तो उन्हें कौम से उनका अखराज कर दिया जाए। वो यहाँ तक बात कहते हैं। जैसे हमने देखा कि मीडिया पर बहुत सारे ऐसे चेहरे हैं जो Muslims रिप्रेजेंटेशन के नाम पर आके बैठते हैं जिनको कोई नहीं पहचानता और ऐसी ऐसी बातें रख देते हैं जिससे पूरी इमेज डैमेज हो रही है, तो उनका बाइकआउट करना चाहिए, बल्कि उनका अखराज कर देना चाहिए। ये उन्होंने ख़ास तौर से कहा। उन्होंने कहा कि जो दीगर तरह साथ आने वाली कम्युनिटीज़ हैं, सिख है, क्रिश्चियंस हैं, पारसीज़ हैं, इनसे ताल्लुकात बढ़ाए जाए, इनसे सीखा जाए कि कैसे इन्होंने एजुकेशन में, इकोनॉमी में डेवलपमेंट किया, कैसे ख़ुद को स्टैंड किया एक स्टेज पर, और इनसे अलायंस बनाकर आगे बढ़ा जाए। ये चौथा सजेशन ये देते हैं। पांचवी वो बात कहते हैं कि सबसे इम्पोर्टेंट ये कि जो पूरा दौर मुसलमानों के साथ गुजरा है, इसका सेल्फ़ इंट्रोस्पेक्शन करना ज़रूरी है। आप इल्ज़ाम लगाए कांग्रेस ने हमारे साथ किया, फ़लाँ ने हमारे साथ किया, बीजेपी हमारे साथ ये कर रही है, तो वो तो ठीक है, वो वो लोग बाहर खड़े हैं, वो कर रहे हैं, आप इल्ज़ाम ही लगा सकते हैं।
असल जो चीज़ हो सकती है वो सेल्फ़ इंट्रोस्पेक्शन है कि कहाँ आपसे ख़ामी हो रही है, कहाँ आपकी तरजीहात ख़राब हो रही हैं, बदल रही हैं और उसके हिसाब से डिटेल प्लान बनाने की ज़रूरत है। उसी के साथ साथ ऐसी गैर ज़रूरी रिवायात को और चीज़ों को तर्क कर देने की ज़रूरत है जो लाया गैर ज़रूरी है या नुकसान पहुंचा रही है। मिसाल के तौर पर वो कहते हैं कि शादियों में बेतहाशा ख़र्च का मामला हो, रिलीजियस प्रोग्राम्स हैं, इज्तिमाआत में बेतहाशा ख़र्च का मामला हो, तो इन पर रोक लगाने की ज़रूरत है, इनको चेक करने की ज़रूरत है। और फिर वो छठी और आख़िरी चीज़ें लिखते हैं कि अप्रोच किसी भी इशू को देखने का वो बदलने का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसमें लॉजिकल और साइंटिफिक अप्रोच अपनाना होगा उसको डील करने का, उसको समझने का। और जो कौम के लीडर्स हैं जब वो इस इशू को पब्लिक को समझाएं तो आसान से आसान तरीक़ा समझाएं ताकि वो उनका साथ ले सके, उस मूवमेंट को बड़ा बना सके। और सबसे आखिर में ये कि इन तमाम कोशिशों के साथ जो मुल्क की फ़िलहाल 63 परसेंट पॉपुलेशन सेकुलर मानी जाती है उनको साथ लेना पड़ेगा इससे पहले कि उनके भी जहन बहका दिए जाएं, वरना जिस तूफ़ान का शिकार ये कौम इस वक्त है तो उस तूफ़ान से इस कौम को कोई नहीं बचा सकता। ये आखिरी उस गुफ्तगू में वो अपनी बात कहते हैं। तो ये पूरा लेक्चर उन्होंने वेस्ट बंगाल की उस webinar में दिया था जो हमने ज़रूरी समझा कि आप तक पेश करें। उम्मीद है कि इस वीडियो के कंटेंट से कहीं ना कहीं कुछ फ़ायदा पहुँचे। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में बताएं, इसको शेयर करें, लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह एक नए उन्वान के साथ दोबारा आपसे मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़।